नमस्कार, अब आते हैं हम फैमिली Rubiaceae, जो कि थर्ड यूनिट का है आपका। क्लासिफिकेशन, इसकी सिस्टमेटिक पोजीशन यदि हम देखें तो बेंथम हुकर के क्लासिफिकेशन के अनुसार इसको गैमोपेटली के अंतर्गत रखा गया है, डाइकोटिलिडन्स की गैमोपेटली में रखा गया है, इन्फीरी और रूबियल्स ऑर्डर है इसका और Rubiaceae फैमिली। एंगलर प्रेंटल के अनुसार इसको सिम्पैटली और रूबियल्स ऑर्डर के अंतर्गत रखा गया है। हचिनसन के क्लासिफिकेशन के अनुसार लिग्नोसी और रूबियल्स ऑर्डर के अंतर्गत रखा गया है इस फैमिली को। इस फैमिली के जो कुछ मुख्य कैरेक्टर हैं कि इसके अंदर तीनों तरह की हैबिट हमको दिखाई देती है, ट्री, श्रब और हर्ब। पत्तियाँ जो है वो अपोजिट पाई जाती है, अपोजिट डिकासेट पत्तियाँ पाई जाती हैं और इनके अंदर इंटरपिटियोलर स्टिप्यूल्स पाए जाते हैं। स्टिपुलेट पत्तियाँ होती हैं और इंटरपिटियोलेट स्टिपुलेट लीफ होती है। स्टिप्यूल जो होते हैं वो इंटरपिटियोलर होते हैं और जो इन्फ्लोरेसेंस होता है वो साइमोज होता है। फ्लावर जो है एक्टिनोमार्फिक और जाइगोमार्फिक दोनों तरह के होते हैं। टेट्रामेरस, पेंटामेरस दोनों तरह के फ्लावर पाए जाएंगे और इपीगाइनस स्थिति होती है फ्लावर की, ओवरी की इपीगाइनस फ्लावर होता है और यहाँ पर ओवरी जो है वो इंफीरियर ओवरी होती है और एक्साइल प्लासेंटेशन होता है और फ्लावर जो है वो बाइलोब्ड फ्लावर होता है और एक्साइल प्लासेंटेशन इनके अंदर पाया जाता है और सीड जो होते हैं वो नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन देखें तो इस कुल के अंदर लगभग 500 जेनेरा हैं जिसकी 6000 स्पीशीज़ सम्मिलित हैं और जो कि संसार के ट्रॉपिकल भागों में फैले हुए हैं और कुछ जेनेरा इसकी टेम्परेट भागों में भी मिलती हैं। इसके अलावा से स्पीसीज़ जो है कुछ कुछ स्पीसीज़ आर्कटिक भागों में भी मिलती है और भारत में इस कुल की विभिन्न सदस्य जो लगभग भारत में 76 वंश हैं और उसकी 274 जातियाँ प्राप्त हैं। मुख्य रूप से Anthocephalus cadamba, Adina cordifolia, Ixora, Coffea arabica, Cinchona की स्पीसीज। तो इस प्रकार से ये कुल कुछ महत्वपूर्ण पादप हैं जो भारत में पाए जाते हैं और मुख्य रूप से भारत में हिमालयी क्षेत्रों में और 4000 मीटर की ऊंचाई तक पश्चिम और दक्षिणी क्षेत्रों की पहाड़ियों में पाई जाती हैं इसकी जातियाँ।
वृक्ष के रूप में इसकी जो हैबिट है तो प्रकृति की दृष्टि से इसके अंदर बहुत विभिन्नता हमको दिखाई पड़ती है। वृक्ष, झाड़ी और श्रब प्रकृति और हर्ब प्रकृति के पौधे पाए जाते हैं और कुछ पौधे इपीफिटिक मतलब ऊपरी रोही और आरोही पौधे भी मिलते हैं। वृक्ष के रूप में मिलने वाले कुछ पौधे हैं जैसे Anthocephalus cadamba, Adina cordifolia, Morinda tinctoria, Gardenia latifolia, Ixora parvifolia, Cinchona की कुछ जातियाँ इत्यादि। फिर सिंकोना की कुछ जातियाँ मुसेंडा और Mussaenda frondosa, Hamelia patens, Myosotis longifolia ये श्रब के रूप में मिलती हैं। फिर इसके अंदर जो कुछ जातियाँ हमको अंडर श्रब के रूप में मिलती हैं वो है एनोसिटस ऑक्सीफाइला और क्लाइंबिंग श्रब के रूप में है मुसेंडा ग्लेबरा। फिर शाखी पौधों के रूप में अंकेरिया, स्पर्मोकोसी, गेलियम इत्यादि जो स्पीसीज हैं इसकी वो हमको हर्ब्स के रूप में दिखाई देती हैं। इसके अंदर कुछ ऊपरी रोही पौधे भी जीनस हैं जैसे मिर मिर्मे मिर्मेकोडिया, ये ऊपरी रोही पौधा है। इसके अंदर क्या होता है, इसके हाइपोकोटाइल्स जो फूले हुए होते हैं हाइपोकोटाइल, और उनसे ट्यूबर या कंद के समान संरचना विकसित होती है। और ये जो कंद के समान संरचना विकसित होती है तने पर, इसमें बीच बीच में कुछ ऐसी कैविटीज़ के समान स्थान पाए जाते हैं जिसके अंदर चींटियाँ रहती हैं। तो ऐसे पौधों को हम कहते हैं मिर्मेकोफिलस, मतलब इनमें चींटियाँ रहती हैं जो स्थान पाए जाते हैं, इस कारण से इसको हम कहते हैं मिर्मेकोफिलस। और लेकिन चींटियों का इन पौधों से जो संबंध है वो एक्चुअल क्या संबंध है वो पता नहीं है, वो सिम्बायोसिस है या क्या है इसकी जानकारी नहीं है। तो इनमें चींटियाँ रहती हैं। फिर जो ड्यूरोई और नॉक्सिलिया, इनके अंदर इन्फ्लोरोसेंस के अक्ष के नीचे फूले हुए खोखले पर्व पाए जाते हैं, इनमें भी चींटियाँ रहती हैं। तो ऐसा माना जाता है कि इन पौधों में जिनमें ये चींटियाँ रहती हैं तो ये जो चींटियाँ हैं ये पुष्पों को हानिकारक कीटाणुओं से बचाती हैं, ऐसा माना जाता है। फिर रेमिलिया इनकी पत्तियों के आधार पर जो उभरे हुए स्थान हैं वहाँ पर चींटियाँ रहती हैं। तो इस प्रकार से इन पौधों को हम जिनमें आंट्स रहती हैं उनको मिर्मेकोफिलस कहते हैं। फिर लीव्स जो होती हैं वो अपोजिट डेकासेट होती है, सिंपल स्टिपुलेट लीफ होती है और स्टिप्यूल में इंटरपिटियोलर स्टिप्यूल पाया जाता है। कुछ जातियों में, कुछ स्पीसीज में हमको इंट्रापिटियोलर स्टिप्यूल भी दिखाई देता है। एंटायर लीफ होती है या फिर टूथेट होती है, दंत के समान संरचना पाई जाती है। और पुष्पीय भाग जो है, पुष्पीय भागों में पत्तियाँ जो है वो चक्र में होती हैं, जैसे हेमेलिया के अंदर पाई जाती हैं। यहाँ पर आप ये ये डायग्राम देख रहे हैं, ये सिंकोना सिंकोना सक्सीरुब्रा का डायग्राम है। यहाँ पर ये इसकी फ्लावरिंग ट्यूब है, इसमें ये इन्फ्लोरेसेंस दिखाई दे रहा है हमको। ये फ्लावर है जो ट्यूबुलर फ्लावर होते हैं वो बता रहा है। और ये जो सीड है, ये यहाँ पर ये स्टेमेंस जो है इस ट्यूब के अंदर लगे हुए हैं, अटैच्ड इपिपिटलस कंडीशन है। और ये यहाँ पर ये जो सीड है वो विंग्ड होते हैं, तो ये सीड विंग्ड सीड को प्रदर्शित कर रहा है। इसके बाद यहाँ पर ये जो कॉफिया अरेबिका, ये फ्लावरिंग ट्विग है जिसके अंदर ये फ्लावर बंच में यहाँ पर है और ये पत्तियाँ, ये सीड यहाँ पर प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो इस तरह से ये अपोजिट, ये लीफ की दिखा रहे हैं हमको स्थिति, ये अपोजिट लीफ है और ये डिकासेट, अपोजिट डिकासेट मतलब जो फर्स्ट पेयर है लीफ का उसके ऊपर जो दूसरी जो पेयर लगेगी वो उसके 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए लगती है, इसलिए उसको अपोजिट डिकासेट कहते हैं। स्टिप्यूल जो कि इंटरपिटियोलर स्टिप्यूल पाए जाते हैं। इसके बाद जो कुछ इंटरपिटियोलर मतलब कि जो अपोजिट लीफ है उनकी जो व्रंथ है उनके दोनों पत्तियों के मध्य में पिटियोल ये स्थित होता है स्टिप्यूल। और कुछ जातियों के अंदर जो स्टिप्यूल है वो आपस में जुड़कर शीथ के समान संरचना बनाते हैं। इस तरह की भी हमको स्टिप्यूल्स दिखाई देते हैं। कुछ के अंदर स्टिप्यूल्स पतले पतले ब्रिसल के समान संरचनाओं में बट जाते हैं और जैसे पेंटास, कुछ में जो ब्रिसल के समान संरचनाएं हैं इनमें इनके सिरे पर रेजिन स्रावित करने वाली ग्लैंड्स पाई जाती हैं। कभी-कभी इन ग्रंथियों में स्टिप्यूल्स के आधार, ये ग्रंथियां जो होती हैं वो स्टिप्यूल के आधार पर भी हो सकती है, जैसे कॉफिया।
गार्डेनिया। कुछ में जो स्टिप्यूल है वो फोलिएशियस भी होते हैं, जैसे गैलियम, जिसमें तने की पर्व संधि पर ये वर्ल्ड कंडीशन में पत्तियाँ होती हैं और इन पत्तियों से अनुपत्र जो है वो बर्ड्स के द्वारा ढके हुए पत्तियों के कक्ष में स्थित कलिकाओं के द्वारा की जाती है इनकी उपस्थिति बताते हैं। इसके बाद इंटर और इंट्रापिटियोलर स्थिति ही इस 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 फैमिली का एक मुख्य लक्षण है, जिससे हम इसको पहचानते हैं। एक मतलब आइडेंटिफाइंग कैरेक्टर है इस फैमिली का। इसके बाद आते हैं हम इसके अंदर इन्फ्लोरेसेंस कितने तरह के हमको दिखाई दे सकते हैं। तो इन्फ्लोरेसेंस जो है वो साइमोस प्रकार का होता है मुख्यतः और डाइकेशियल या पैनिकल साइम होता है। कभी कभी डाइकेशियल साइम आपस में समूहित होकर ग्लोबोज हेड बनाते हैं, जैसे एंथोसेफलस कदम्बा, एडिना कार्डिफोलिया और कभी कभी सोलिएटरी फ्लावर भी होते हैं, जैसे Randia tetrasperma, Coffea bengalensis, Dentella, Mussaenda glabra इत्यादि। मुसेंडा ग्लेब्रा के अंदर जो फ्लावर होते हैं वो टर्मिनल साइम होता है। यहाँ पर आप इस डायग्राम में आप देख रहे हैं, ये मुसेंडा ऑफिसिनालिस है, ये फ्लावर जो है साइम है, टर्मिनल साइम है, ये ये फ्लावरिंग जो लग रही है यहाँ पर। इसके बाद आते हैं हम कि इनके अंदर फ्लावर किस तरह का होता है। तो फ्लावर जो है वो हर्माफ्रोडाइट होते हैं, कंप्लीट फ्लावर होता है, लेकिन कुछ के अंदर फ्लावर यूनिसेक्सुअल, एक स्टार्टिंग में फ्लावर जो है वो बाइसेक्सुअल होता है, लेकिन लास्ट में मैच्योर होने के बाद फ्लावर जो है वो यूनिसेक्सुअल, एक जो सेक्स ऑर्गन है वो समाप्त हो जाता है और यूनिसेक्सुअल हो जाते हैं। फ्लावर कंप्लीट होता है, एक्टिनोमार्फिक होता है और कुछ जातियों में जाइगोमार्फिक तथा बाई बाइलेबिएट फ्लावर होता है, जैसे हैनेरिक्वेसिया। इपिगाइनस होती है स्थिति, फ्लावर फ्लावर इपिगाइनस होता है और पेंटामेरस या टेट्रामेरस फ्लावर होते हैं। कैलिक्स जो है सेपल्स फाइव होते हैं, कुछ में चार होते हैं। गैमोसेपलस स्थिति है क्योंकि गैमोपेटली के अंतर्गत रखा गया है। गैमोसेपलस होते हैं और इनका जो विन्यास है वो वेलवेट होता है। कुछ में फाइव सेपल्स होते हैं, फाइव सेपल में से एक या दो बड़े होकर बिल्कुल पत्तियों के समान संरचना बना में परिवर्तित हो जाते हैं या पत्तियों के समान हो जाते हैं और ये अलग-अलग अट्रैक्टिव कलर के हो सकते हैं, जैसे मुसेंडा फ्रेंडोसा में। इससे ये इंसेक्ट पोलिनेशन को मदद मिलती है।
कभी-कभी फल बनने के बाद भी कैलिक्स और बड़े हो जाते हैं, जैसे कि निमेटोस्टाइलिस, फिर कोरोला। तो पेटल्स जो है वो पाँच या चार पाए जाते हैं, मतलब, और गैमोपेटलस होते हैं और आकार आकार में भिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे साल्वर में कैम्पान्यूलेट होता है, ट्यूबुलर या रोटेट होते हैं, जैसे हेमेलिया के अंदर ट्यूबुलर फ्लावर होता है। कभी-कभी ये जो कोरोला है ये आठ से दस लोब्ड भी हो जाता है, जैसे हेनरिकवेजिया, और इसमें जाइगोमार्फिक बाइलेबिएट फ्लावर होता है। इनका जो विन्यास है वो वेलवेट होता है और इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन, वेलवेट या इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन हमको दिखाई देता है। एंड्रोशियम स्टेमेन्स की संख्या पाँच होती है या चार भी हो सकती है। यदि पेंटामेरस फ्लावर है तो पाँच, टेट्रामेरस फ्लावर है तो चार। और ये पेटल्स जो हैं एकांतर पेटल्स, ये स्टेमेन्स जो हैं वो पेटल के साथ एकांतर क्रम में लगे होते हैं। और ये यहाँ पर आप इस फ्लोरल डायग्राम में देख सकते हैं, ये पेटल्स जो है उसके एकांतर क्रम में, ये पेटल्स इसके एकांतर क्रम में ये एंड्रोशियम लगे हुए हैं। और ये जो ट्यूबुलर फ्लावर, मतलब ट्यूबुलर होता है या बाइलोब्ड फ्लावर होता है, तो ये वहाँ से इनसे जुड़े हुए रहते हैं इस तरह से, तो इसको हम कहते हैं ईपीपिटलस। तो ये जो एंड्रोशियम है ये इपीपिटलस होते हैं और फ्री पॉलीएंड्रस होते हैं और ये उसके गले, उसके थ्रोट से, कोरोला के थ्रोट से जुड़े हुए होते हैं, इसलिए इनको एपिपेटलस कहते हैं। और एंथर जो है वो बाइलोब्ड होते हैं, डाइथिकस कह लो उसको, डाइथिकस होते हैं, इंट्रूज होते हैं और लॉन्गिट्यूडिनल दरार के द्वारा ये एक एपिकल लॉन्गिट्यूडिनल दरार के द्वारा ये स्फुटित होते हैं और एपिकल छिद्र के द्वारा स्फुटित होंगे और ये होते हैं डॉर्सीफिक्स्ड होते हैं। ये यहाँ पर आप इसमें देख सकते कुछ अलग-अलग स्थितियाँ हमको दिखाई देती हैं कुछ में। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर ये इसके कनेक्टिव फिलामेंट से इसका अटैचमेंट यहाँ पर कि ये जो फिलामेंट से जुड़े हुए हैं ये यहाँ पर हमको डॉर्सीफिक्स्ड इसकी डोर्सल साइड से ये जुड़ा हुआ है और कुछ के अंदर हमको बेसिफिक्स्ड भी दिखाई दे सकती है इसकी स्थिति। इसके पहले जो सॉरी, इसके बाद जो फ्लावर है हेमेलिया के अंदर हमको डॉर्सीफिक्स्ड स्थिति दिखाई देगी। अब आते हैं हम गाइनोशियम। तो गाइनोशियम जो है वो बाइकार्पलरी ओवरी होती है, सिनकार्पस और जो इंफीरियर ओवरी है, बाइलोक्यूलर और बीजांड की संख्या प्रत्येक कोष्ठ में एक या एक से इंडेफिनेट भी हो सकती है। प्लेसेंटा, प्लेसेंटेशन जो है वो एक्साइल प्लेसेंटेशन होता है। स्टाइल जो है सिंपल और कैपिटेट या लोब्ड स्टिग्मेटिक हेड होता है। कैपिटेट या लोब्ड स्टिग्मेटिक हेड और गार्डेनिया में ओवरी मोनोकार्पलरी और पैराइटल प्लासेंटेशन होता है उसके अंदर। तो इस तरह से ये इसके गाइनोशियम की संरचना होती है। अब इसके अंदर जो फ्रूट पाया जाता है, इसके अंदर फ्रूट जो है भिन्न प्रकार के हो सकते हैं। कैप्सूल प्रकार का फ्रूट जो है बोरेरिया में, एनोटिस में और जनरली फ्रूट जो है इस फैमिली के अंदर वो कैप्सूल प्रकार का फ्रूट पाया जाता है। कॉफिया में बेरी प्रकार का होता है, गेलियम में साइजोकार्पिक फ्रूट होता है और बीज जो है वो एंडोस्पर्मिक होते हैं और छोटे एम्ब्रियो वाले होते हैं और एम्ब्रियो कभी-कभी थोड़ा सा कर्ड भी हो सकता है। इसके बाद इसका जो फ्लोरल फार्मूला है इस फैमिली का, general floral formula actinomorphic flower है ई ब्रैक्टिएट, लेकिन इक्सोरा में हमको ब्रैक्टिएट फ्लावर दिखाई देगा। कैलिक्स फोर या फाइव और गैमोसिपेलस और पेटल्स फोर या फाइव गैमोपिटलस, एंड्रोशियम फोर या फाइव और इपिपिटलस और गाइनोशियम जो है वो बाइकार्पलरी ओवरी, सिनकार्पस और इन्फीरियर ओवरी। तो इस तरह से ये इसका फ्लोरल फॉर्मूला है। इसके अकॉर्डिंग यदि आप फ्लोरल डायग्राम देखें तो जनरल फ्लोरल डायग्राम, ये जनरल इस फैमिली का ये जनरल फ्लोरल फार्मूला है। इसके अकॉर्डिंग ये जनरल इसका फ्लोरल डायग्राम है। ये सारे कैलिक्स हैं जो फाइव और ये आपस में जुड़े हुए वेलवेट एस्टिवेशन। यहाँ पर पेटल्स फाइव वेलवेट एस्टिवेशन, पेलवेट के पेटल्स के अल्टरनेट लगे हुए स्टेमेंस जो कि एपीपेटलस कंडीशन शो कर रहे हैं, बाई कार्पलरी ओवरी, सिन कार्पस और कई सारे ओव्यूल इसमें पाए जा रहे हैं। प्रत्येक लॉक्यूल के अंदर कई सारे ओव्यूल पाए जा रहे हैं। आर्थिक महत्व की दृष्टि से देखें तो इस फैमिली के अंदर कई सारे मेडिसिनल प्लांट्स हैं और ऑर्नामेंटल प्लांट्स हैं। और मेडिसिनल प्लांट के हिसाब से ये फैमिली काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि इसके अंदर सिनकोना कुनीन नाम की जो दवाई मलेरिया के इलाज में जो काम में आती है वो इसके अंदर पाई जाती है। कॉफ़ी, कॉफ़िया, कॉफ़ी की स्पीसीज़ भी इसके अंदर पाई जाती है। तो सिनकोना, इसकी चार स्पीसीज़, महत्वपूर्ण चार स्पीसीज़ हैं, सिनकोना ऑफिसिनालिस, सिनकोना सक्सीरुब्रा, सिनकोना लेजेरियाना और सिनकोना कैलिसाया। ये जो सिनकोना प्लांट है इसकी चार स्पीसीज़ हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण जीनस है। इसकी विभिन्न जो स्पीसीज़ हैं इनसे अल्कलॉइड कुनीन नाम की दवाई प्राप्त की जाती है, जिस, जिसका उपयोग मलेरिया बुखार के इलाज में किया जाता है। ये पौधों की छाल से प्राप्त की जाती है और कुनीन तथा सिनकोनिडिन ये दो अल्कलॉइड इससे इन पौध इन पौधों की छाल से प्राप्त, इन सिनकोना की छाल से प्राप्त होते हैं। और ज़्यादातर ये पौधा दक्षिण भारत और सिक्किम और मध्य प्रदेश के कुछ भागों में भी पाया जाता है। अलग-अलग जातियाँ इसकी अलग-अलग जगह पर हमको दिखाई देती हैं, जैसे सिनकोना ऑफिसिनालिस दक्षिण भारत में और उटकमंड में पाया जाता है, जो कि 6000 से 8500 फीट की ऊंचाई पर पाया जाता है। सिनकोना सक्सीरुब्रा दक्षिण भारत और सिक्किम में पाया जाता है। सिनकोना लेजेरियाना ये दक्षिण भारत और बंगाल में पाया जाता है। और सिनकोना कैलिसाया ये अमेरिका का मूल निवासी है और भारत में नीलगिरी की पहाड़ियों पर पाया जाता है। और इसमें से जो ऑफिसिनालिस और सक्सीरुब्रा है इनसे अच्छी क्वालिटी की कुनीन प्राप्त की जाती है। कॉफिया अरेबिका ये एक सदाबहार श्रब है, श्रब प्रकृति का पौधा है जो कि कभी-कभी वृक्ष की ऊंचाई तक भी बढ़ जाता है और इसके बीजों से नॉन अल्कोहलिक पेय पदार्थ कॉफ़ी प्राप्त की जाती है और इसके बीजों को भून कर पीसा जाता है और महीन पाउडर प्राप्त किया जाता है जो शारीरिक और मानसिक थकान को दूर करने में सहायक होता है।
ये पौधे जो भारतवर्ष में नीलगिरी, मैसूर और दक्षिण भारत में पाए जाते हैं और कॉफ़ी की दो मुख्य स्पीसीज जो भारत में पाई जाती, Coffea liberica, Coffea robusta, Mysore, Travancore इन क्षेत्रों में उगाई जाती हैं। इसके बाद जो एडिना कार्डिफोलिया, हल्दू के नाम से जिसको जाना जाता है या सैफ्रॉन टिक कहा जाता है, ये छायादार प्रकृति का छायादार वृक्ष है और इसकी काष्ठ से लाल रंग की डाई प्राप्त होती है और इस, इसका उपयोग लाल रंग की होती है, ये इसकी इसकी जो काष्ठ है वो लाल रंग की होती है और इसका उपयोग खुदाई के द्वारा चित्रकारी, फर्श और रेल के डब्बे, खेती के उपयोग में आने वाले औजार बनाने में काम में लिया जाता है और इसकी छाल जो है वो एंटीसेप्टिक गुण वाली होती है। रूबिया, इसकी कुछ चार चार स्पीसीज प्राप्त हैं। Rubia cordifolia, Rubia khasiana, Rubia sikkimensis, Rubia tinctorum. इससे डाई प्राप्त की जाती है, विभिन्न रंग की डाई प्राप्त की जाती है। एंथोसिफिलस कदम्बा, ये एक शोभाकारी वृक्ष के रूप में लगाया जाता है, कदम्ब जिसको कहते हैं हम। इसके पुष्प सुंदर और सुनहरी रंग के होते हैं, इसके फल खाए जाते हैं और इसकी पत्तियों के काढ़े से पत्तियों का काढ़ा बनाया जाता है और उससे गार्गल करने से गले में खराश और इन सब के लिए और उपयोग में ली जाती है। और इसकी छाल से टॉनिक के रूप में तथा सांप के काटे हुए के वहाँ पर इसको कस के बांधा जाता है। इसके बाद जो ओलेंड ओलेंडेनलेडिया कॉरिम्बोसा, ये दमन पेपर के नाम से जाना जाता है और ये शाकीय पौधा है और इसका काढ़ा पेचिस और हैजा में दिया जाता है। मिट्रागाइना पार्विफोलिया, पार्विफ्लोरा, इसकी काष्ठ की उपाई उपयोग जो है वो चित्रकारी में खुदाई करके जो चित्रकारी की जाती है उसमें और रेल के डब्बे और खेती के औजार बनाने में उपयोग किया जाता है और पत्तियाँ जो है वो चारे के काम में आती है। इक्सोरा जो गार्डन प्लांट है इसकी चार पाँच स्पीसीज हैं। Ixora arborea chinensis, Coccinea lutea, nudulata, इनको बगीचों में सुंदर पुष्पों के लिए लगाया जाता है।
गेलियम ये भी ऑर्नामेंटल प्लांट है। गार्डेनिया ये भी ऑर्नामेंटल प्लांट है। और गार्डेनिया गेमीफेरा इससे, इसके पौधे से गम रेजिन प्राप्त किया जाता है और इसके फल खाने के काम में आते हैं। गार्डेनिया रेजी, रेजिनीफेरा इससे भी रेजिन प्राप्त किया जाता है। और गार्डेनिया लेटिफोलिया ये छायादार शोभाकार प्लांट है। गार्डेनिया जैस्मोनाइडेस ये झाड़ी झा, शोभाकार झाड़ी बगीचों में लगाई जाती है। इसके अंदर पीले कलर के इसके फलों फलों के गूदे से पीली डाई प्राप्त होती है और इसेंशियल ऑयल प्राप्त किया जाता है, जिसका परफ्यूमरी में उपयोग किया जाता है। गार्डेनिया कैम्पान्यूलेटा इसकी पत्तियाँ तथा फल खाए जाते हैं। मुसेंडा ग्लैब्रा ये शोभाकारी पौधा है और मेडिसिनल महत्व भी रखता है। फिर हैमेलिया पैटर्न्स ये शोभाकार सदाबहार झाड़ी है और भारत तथा अमेरिका में पाई जाती है और इसमें लाल कलर के सुंदर पुष्प लगते हैं और इसके फलों को पेचिश के इलाज में दिया जाता है। मोरिंडा एंगुस्टिफोलिया ये आरोही झाड़ी है और इससे येलो कलर की डाई, इसके जड़ों से येलो कलर की डाई प्राप्त की जाती है। ये तो इसका हो गया इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस। यहाँ पर ये मुसेंडा का फ्लोरल डायग्राम है। ये जो इसका फ्लावर का एल है, ये इंफीरियर ओवरी की पोजीशन को बता रहा है। एंथर, ये जो डॉर्सीफिक्स्ड एंथर है उसकी पोजीशन को यहाँ पर बता रहा है। ये गाइनोशियम बाइफिड स्टिग्मा जो पाया जा रहा है और लॉन्ग स्टाइल इंफीरियर ओवरी, ये बाई बाईकार्पलरी ओवरी और जिसके अंदर दो कार्पल हैं और असंख्य इनडेफिनेट नंबर में ओव्यूल पाए जा रहे हैं। ये इसका फ्लोरल डायग्राम है। यहाँ पर हम ब्रेक्टिएट फ्लावर देख रहे हैं, ब्रेक्टियोलेट भी है साथ में। तो ये इस तरह से इस फैमिली का कंप्लीट डिस्क्रिप्शन होता है। धन्यवाद।